तो गाइज़ ये है मेरे Makeup brushes का कलेक्शन। मुझे बहुत पसंद है Makeup brushes का कलेक्शन करना। जो मेरे पास सबसे महंगा ब्रांड है ब्रशेज़ का वो है बी एस मॉल का, वो मेरे हबी ने मुझे गिफ्ट करा था। उसके बाद तो मैं उनसे बहुत सारे ब्रशेज़ गिफ्ट ले चुकी हूँ। तो आप देख सकते हो कितने सारे ब्रशेज़ हैं मेरे पास। अब जो है हम ब्रशेज़ ख़रीद तो लेते हैं और उसके बाद मेकअप भी कर ही लेते हैं। मेकअप करने के बाद क्या होता है, ब्रशेज़ को वॉश भी करना होता है। तो इस बार काफ़ी सारे ब्रशेज़ वॉश करने के लिए इकट्ठा हो गए थे। वैसे तो मैं टाइम टाइम पे करते रहती हूँ, बट इस बार कुछ ज़्यादा ही हो गए थे। तो मुझे लगा चलो वीडियो बना लेते हैं, आपके लिए भी एक हेल्पफुल वीडियो निकल आएगी। क्योंकि Makeup brushes वॉश करने का भी ना एक प्रॉपर टेक्निक होता है, एक तरीका होता है। तो मैंने पतीले में पानी ले लिया, नॉर्मल पानी है, ठंडा नहीं है ज़्यादा और गर्म भी नहीं है, वार्म भी नहीं है, नॉर्मल पानी है जो टंकी से आ रहा था वो भर लिया। उसमें मैंने एक बॉडी वॉश मिक्स कर लिया, आप शैम्पू भी मिला सकते हैं। और ये ना एक टूल आता है ये cleaning का, Makeup brushes का, एक मैट भी आती है, ये सिलिकॉन का होता है, वो भी सिलिकॉन की होती है। तो आपके पास जो है आप उससे वॉश कर सकते हैं, अदरवाइज़ ये आप परचेज़ कर सकते हैं। इसी से आपको Makeup brushes को वॉश करना होता है। लोग करने को तो छलनी से भी कर लेते हैं, बट Makeup brushes थोड़ा टूटने का डर रहता है और कुछ नहीं है। तो आप देख सकते हैं मैंने हल्के हल्के हाथ से उसे रब करा, सर्कुलर मोशन में करा, क्योंकि ये जो है ब्रश जो था वो था ब्लेंडिंग ब्रश। तो ये रहा, अब ये पाउडर ब्रश है, ये लूज पाउडर लगाते हैं ना उसका ब्रश है ये। तो इसको मैं गोल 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 तरीके से बस रगड़ रही हूँ ताकि वो साफ़ हो जाए। उससे हल्का हल्का पानी लगाते रहो, उसे रगड़ते रहो। फिर उसके बाद ये रहा फ्लैट ब्रश। फ्लैट ब्रश के लिए आप देख सकते हैं आगे आगे मैं यूज़ कर रही हूँ, सिर्फ हल्के हल्के हाथों से आपको करना है। थोड़ा सा मैं बॉडी वॉश ले रही हूँ और जो मेरे फ्लैट ब्रश है उनको मैं जो टूल है उसके आगे से ही थोड़ा सा बस फ्लैट तरीके से ही clean कर रही हूँ। और जो फ्लफ़ी ब्रश है उनको राउंड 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 घुमा घुमा के मैं clean कर रही हूँ। फ्लैट ब्रश बस आपको आगे पीछे इस तरीके से मूव करके clean करने हैं और जो ब्लेंडिंग ब्रश है उनको आप अच्छे से मूव कर सकते हैं। तो बस यही तरीका होता है जो ब्रश वॉश करने का तरीका होता है, चाहे वो आई शेडो ब्रश हो या फिर हाईलाइटर ब्रश हो, ब्लेंडर ब्रश हो, जो भी कुछ आप यूज कर रहे हैं, जो उसके डायरेक्शन है ना उसी में करिए। फ्लफ़ी ब्रश आप गोल गोल घुमा सकते हैं, बट फ्लैट ब्रश आप आगे पीछे जस्ट हल्के हल्के हाथों से करिए ताकि उनकी जो ब्रशेस की डायरेक्शन है ना वो ख़राब ना हो। beauty blender को भी बस मैं पानी से सोक कर करके टूल में मैं beauty blender को रगड़ लूँगी। उसके बाद अब देखो जो पानी आ रहा है डायरेक्ट टंकी से, मैं उसी में डायरेक्टली वॉश कर रही हूँ। और उसके बाद इस तरीके से करोगे ना वैसे पानी ज़्यादा वेस्ट हो जाता है। तो मैं क्या करती हूँ, एक बाउल में पानी ले लेती हूँ, उसमें सारे ब्रशेज़ को दो तीन बार पानी में निकाल के वॉश कर लेती हूँ। जस्ट ये वीडियो के लिए मैंने आपको दिखा दिया शूट करके, ऐसे में पानी काफ़ी वेस्ट हो जाता है तो थोड़ा सा उसका ख्याल रखना, बस एक बाउल में पानी लेके आप कर सकते हो। तो इस तरीके से मैंने अपने सारे ब्रशेस clean कर लिए हैं। अब इनको सुखाने की बारी आती है। सुखाने को आप ड्रायर से भी सुखा सकते हैं, बट जो मेरा तरीका वो ये है, मैं एक टॉवल लेती हूँ और उसके बाद इसको हल्के हल्के हाथों से रगड़ती हूँ ताकि वो अपनी डायरेक्शन में आ जाए ब्रशेज़। उसके बाद देखो आप डायरेक्शन में आ चुके हैं। अब मैं इनको रखते जाऊँगी, एक एक को आपको ऐसे करना है। हाँ गाइज़, मेहनत लगती है ये सब करने में, तो आपको मेहनत करनी है। और पता है मैं हर बार मेकअप करने के बाद ना Makeup brushes को ढक कर रखती हूँ।
और जो मेरे पास ये धुले हुए Makeup brushes, इनको भी मैं ढक कर रखती हूँ, मैं बिल्कुल भी धूल नहीं जाने देती उनके अंदर। तो आप देख सकते हैं धुल गए हैं यार मेरे Makeup brushes, कितने clean clean लग रहे हैं, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गए हैं। अब इसके बाद इसको हम हवा से सूखने देंगे और आप अगले दिन का शूट देखो कितने साफ़ हो गए मेरे ब्रशेस, देख रहे हो एक एक ब्रशेस बिल्कुल clean हो गया है। और आपको मैं दिखा भी रही हूँ, देखो मेरे ब्रशेस बिल्कुल नहीं टूटे हैं, बिल्कुल अच्छे फ्लफ़ी ब्रश हो रखे हैं। और गाइज़ अगर आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और कौन कौन सी वीडियो शेयर करूँ वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और जल्दी मिलती हूँ एक अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, take care, love you.